मैं प्रोफेसर रामनंद यादो इस्टेडिसिप विद रामनंद यादो के यूटूब सेनल में आपका स्वागत है आज हम आपको लिकुड क्रिस्टिल के क्लासिविकेशन के बारे में बताएंगे अगर लिकुड क्रिस्टिल कितने प्रकार के होते हैं यहां हम आपको पता देते हैं लिकुड क्रिस्टिल तीन प्रकार के होते हैं पहला प्रकार इस्मेटिक लिकुड क्रिस्टिल नेमेटिक लिकुड क्रिस्टिल और कोले इस्टेरिक लिकुड क्रिस्टिल इस तरह हम liquid crystal को तीन भागों में बाढ़ सकते हैं तीन प्रिकार्ट का वर्णन कर रहे हैं यहां जो समझने जा रहे हैं यह अणों की व्योस्ता के आधार पर classification किया गया है अब आज हम आपको बताने जा रहे हैं ismatic liquid crystal क्या होते हैं यह हम आपको बता रहे हैं यह समझ गया ismatic nematic और cholesterol liquid crystal तीन प्रकार के होते हैं आज हम आपको उन्हें बता दे ismatic liquid crystal के बारे में बता रहे हैं ismatic liquid crystal क्या होते हैं ismatic liquid crystal में जो अनू होते हैं वो समांतर क्रम में व्योस्तित होते हैं कैसे समांतर क्रम में व्योस्तित होते हैं और व्योस्तित होकर वो पर्त बनाते हैं लेयर बनाते हैं अनू है समांतर क्रम में व्योस्तित रहेंगे और पर्त बनाते हैं ये पर्ते एक दूसरे से नीमेद दूरी पर होती है जो भी पर्त मालीजे एक पर्त दूसरी पर्त ये क्या है निश्चित दूरी पर होती है पीसरे पर चोथी पर्त इस तरह से ये पर्ते नीमेद दूरी पर होती है पर्ते आपस में स्रल्टा से एक दूसरे पर खिसक सकती है है याईनी है सणक्ति भी करतर से एक थूसले उपर ख्रव सकती है कि इन में आनम होनों कि जड़तर है अर्ड के अनसार होता रहता है और दो तीन आनौ प्रद के बात हो दो तेमें प्रद्हें में जो आनु होते परत में बढ़ एक पर इसी तरह 2 परी त्युन कुन्हीं정 और ये दूसरे के निशित दूरी पर होती है। इसके लिए हम आपको चित्तर दिखाएंगे। अब और आगे बताने जराएं कि इसमेटिक का अर्थ क्या होता है। इसमेटिक एक ग्रिक सब्द है। यूनानी सब्द है जिसका साब्दिक अर्थ सोप लाइप। साबुन जैसा जिस तरह साबुन की परते यह नहीं एक दूसरे पर खिसकती है। उसी प्रकार से इसमेटिक लिकुड क्रिस्टिल की परते भी उसी तरह से एक दूसरे पर खिसकती है। साबुन की चिक्नी परत के समान ही इस द्रव लिकुड की परते एक दूसरे पर खिसकती है। इसलिए इसका नाम सोफ टाइप मतलब साबुन की भावती साबुन जैसा। अब आज इसके गुण। कौन-कौन से परपटी है। कौन-कौन से गुण है। इस बारे में हम बताएंगे अकिस्मेटिक लिकुड किस्टिल में कौन-कौन से गुण होते है। पहले बतान जारा है धयान जी जो श्यांता होती है। तो श्यांता है कि जो जन्रल कंक्स cleaning 008 है। जो सामाने दरों पर लागू होती है, यहां ये सामाने दारा इस पर लागू नहीं होती, क्योंकि सुली दिकारण, क्योंकि विभिन परते एक दूसरे के, ये विभिन परते के जो खिसकती है, सरकने का वेग, सामाने दरों के वेग के समान नहीं होता है, जो पड़ते हैं, जो किसकती है एक दूसरे पड़, इनका वेग जो सामाने द्रव की पड़ते हैं, उनके वेग के सामान नहीं होता है, इसलिए श्यानता की जो सामाने कंसर्ट है, जनरल कंसर्ट है इन प्रलागू नहीं होता है पहला, दूसरा, इन द्रव क्रिस्टलों में न्यूटनी प्रभाद नहीं पाया जाता है, दूसरे प्रोपर्टी, तीसरी, ये मतलब, इसमेटिक लिकोड क्रिस्टल, एन आइसो ट्रोपी गोंदर साथे हैं, विश्म दैसिक्ता का गोंदर साथे हैं, विश्म दैसिक्ता के बारें जानते हैं, जो भोती कुण का मान सथी दिसाओं में भिन बिन दे, उस गोंगों को हम एन आइसो ट्रोपी विश्म दैसिक्त कहते हैं, और ये प्रकास का प्रिक्रिल कर देते हैं, प्रकास का ये प्रिक्रिल कर देते हैं, नमर चार, इस प्रकार क द्रोवगों को यदि काच की पटीका पर रखा जाए तो ये पटीका पर फैल कर एक CT-New-Masam जब इस प्रकार के liquid crystal को हम किसी काच की पटीका पर रखते हैं तो ये पटीका काच के पट्टी पर एक सिटीनुवा संठना बना लेते हैं तो चित्र में दसाये गया है चित्र देखेंगे हुआ है अगला गौर हे यह हमेशा अक्षिय होते हैं यह लिख्ष्टिर स्मेटिक लिख्ष्टिर और चुमबकी जेटर से प्रभावित नहीं होते हैं मेगनेटिक फेल से ये प्रभावित नहीं होते हैं ये बातें मुख्य रूप से दिखी गई हैं अगला छटा ये द्रव क्रिस्टिल सामान क्रिस्टिलों के सामान एक्स्रे विवर्तन पैटर्न बनाते हैं मतलब जो सामान क्रिस्टिल होते हैं वो एक्सरे डिफ्रेक्शन करते हैं तो एक पैटर्न तयार करते हैं प्रावू एक्सरे विवर्तन पैटर्न होता है एक्सरे विवर्तन पैटर्न वो उस भाती उस सामान क्रिस्टिलों की बाती ये क्रिस्टिल क्या करते हैं ये भी वो पै सघ्से विवर्तल बनाते हैं अगला साघ क्रिस्टिव का प्रहु शामपाद समने द्रों की भातिь नहीं होकर पॉर निबgot को नहीं होता है जिस प्रकार सामपाद की द्रों उस रूप में ये लिकुड क्रिस्टल नहीं बैठते है क्योंकि ये तो पर्तों में बैठते है पर्तों के रूप में होता है जो एक दूसरे पर किसकती है ये हम पहले बढ़ा चुके सामाने द्राओं का पर्वा पर्तों के रूप में नहीं होता है ही हाइन आग उस्भार आजो लिकرो पेश्टिल के तुल्ला के तुला में ठोसों से ज्यादा मिलते हैं अर्ठाक मैं पहने आपको कहा रहा हूँ ऑफ जिए नेमाटिक लिक्रो इस्भार टोस्टिल और हम आगे बता आएं के दोनों में कहानता है यहां एक बिंदू हम निने दिए हैं क्व и स्मेटिग लिकृड किस्टिल के गुड़त थोस certeson से कृश्टीलों का गुणष्टवस से जादा मिलते जूलते नहीं है कि ये का सब्सक्दार को यह इस इन robot किस्टल कहा गया कि यह जिर्ण हम दोनों की तुम नगरें नेमेटिक और सिमेटिक लिकड़ किस्टार को से जादा मिलते जूलते है। यह कुछ प्रोपर्टियां थी यह आपको ध्यान में रखने हैं एक नमबर बता चुके दो तीर चार पांप छे साथ यह बाते हैं जो आपको हम बता चुके अगले हमारा तोपिक होगा वो इसमेटिक लिकुट क्रिस्टल होगा वो अगले यूटूब चैनल इस्टेटिसित विद रामण यादाव को सब्सक्राइब कीजिए share कीजिए thank you very much